In this class we are going to discuss about the question and answer of the chapter 2. Chapter two जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर उसके बारे में हम लोग जो है बात करेंगे। देखो यहाँ जो बोर्ड पे दिख रहा है वन से लेकर फाइव तक, तो तुम्हारे एक्सरसाइज में टोटल फाइव क्वेश्चन है, ठीक है। और हम लोग जो है वो आ, मतलब यहाँ जो दिख रहा है बोर्ड पे वो टोटल फाइव का फाइव आंसर है, क्वेश्चन नहीं दिए हैं हम, केवल और केवल आंसर है। जैसे फर्स्ट जो लिखा हुआ है वो फर्स्ट का आंसर है, सेकेंड वाला सेकेंड का, third, fourth, fifth, only answers are given on the board. Okay, so be careful, केवल आंसर दिया हुआ है। हम क्वेश्चन पढ़ेंगे और आपको जो है वो बताएंगे कि when Gulliver awake he was unable to move because his legs and arms were fasten to the ground. Question था कि गुलिवर जब जगा, अभी हम लोग कहानी जब पढ़े थे तो देखे थे ना कि किस तरीके से वो जब बहुत लंबा जो है वो तैर के आया था तो थक हार के सो गया था। और जब वो सोया तो उसका हाथ और पैर जो है वो बांध दिए थे वही छोटे छोटे जो लोग थे उस जगह के। तो जब गुलिवर जगा तो वो क्यों नहीं हिल डोल सकता था, क्योंकि उसका जो लेग्स था और आर्म्स था वो फास्टन टू the ground, वो बांध दिया गया था। तो आपका आंसर है when Gulliver awake he was unable to move because his legs and arms were fasten to the ground. The little man run back in terror because, अब वो जो अभी यहाँ पे सेकेंड वाले में क्वेश्चन है कि वो जो छोटा व्यक्ति था, आदमी था, वो क्यों जो है वो डर के भाग गया, आतंकित होकर भाग गया। तो इसका आंसर है the little man run back in terror because Gulliver pulled his left arm free from the cords that tied it. Gulliver उन लोग से काफ़ी बड़ा था, उन लोग का बंधन जो है उसको कितना मजबूत हो सकता है कि वो उसको जो है वो बांध के रख सके। तो वो अपने लेफ्ट आर्म को जब उठाता है तो उस जो भी बंधा बंधा हुआ था वो सब खुल जाता है। अब इसे जो है आतंकित होके जो है वो लिटिल लिटिल मैन जो है वो भाग जाता है पीछे की तरफ और वहीं से जो है तीर का वर्षा उस पर करना स्टार्ट कर देता है। तो आपका आंसर बस यहीं तक का है, the little man run back in terror because Gulliver pulled his left arm free from the cords that tied it. Third number में कि तीर तो वो लोग चलाता है लेकिन फिर जो है वो तीर चलाना बंद कर देता है। क्यों? क्योंकि जब उस पर तीर चलाता है तो उसके बाद वो स्टिल हो जाता है, यानी कि स्थिर हो जाता है। और दूसरी बात कि वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा था, इसलिए वे लोग जो है वो तीर बरसाना उस पर बंद कर देते हैं। तो थर्ड का आपका आंसर है they did not send more shower of arrows at him because Gulliver was not harming anyone. किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा था, इसलिए जो है वो तीर जो है चलाना उस पर बंद कर देते हैं। ऑर्डर क्या था राजा का जी? फोर्थ क्वेश्चन में यही पूछा कि आज्ञा क्या था, क्या दिए थे आज्ञा किंग राजा। तो the orders of the king were to bring Gulliver to the town, कि टाउन तक जो है वो गुलिवर को जाओ लेके आओ, ये राजा का आज्ञा था।
पांचवा क्वेश्चन में है कि क्यों जो है वो गुलिवर जो है वो छींकता है, क्यों छींक आ जाता है उसको। तो उसमें से एक व्यक्ति जो है जब गुलिवर को फिर सो गया जब खा पी के, तो राजा के आज्ञा के मुताबिक उसको कैरेज पे जो है वो बांध के लेके आता है। तो एक व्यक्ति उसके सर तक चला जाता है और उसके नाक में स्पीयर डालता है, यानी भाला डालता है। अब वो उसको सेंसेशन होता है और उससे जो है वो छींक देता है। तो आपका यहाँ पे आंसर है कि one of the people struck his spear a good way up Gulliver's nose, it tickled like a straw and made him sneeze. आपका वर्क यही रहेगा कि आप जो है इसका जो है वो फेयर कर लीजिए आप अपने कॉपी में, और M C Qs, true false, fill in the blanks already हो चुका है। और आज ये क्वेश्चन आंसर जो भी दिया हुआ है वो केवल आंसर है बोर्ड पे, first, second, third, fourth, fifth. Okay, good day all of you and thank you.